चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में, आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं भारतीय संविधान सभा के बारे में। संविधान, भारतीय संविधान सभा का जो गठन हुआ था, कब हुआ, किस प्रकार हुआ, कितने मेंबर थे, कौन-कौन सी बैठकें हुई, उन बैठकों में क्या रिजल्ट मिला, उसके बारे में। चलिए, एक चीज़ आप जानते होंगे, भारतीय संविधान की सभा की जो शुरुआत है, भूमिका बनी द्वितीय विश्व युद्ध के बाद। और द्वितीय विश्व युद्ध का जो टाइम था, सेकेंड जो विश्व युद्ध हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 तक, 1945 तक, उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 तक द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था। 1945 के बाद जब युद्ध समाप्त हुआ, तब ब्रिटेन में, ब्रिटेन में एक नई सरकार बनी और उस सरकार ने भारत के लिए अपनी नई नीतियों की घोषणा की और उसी घोषणा के तहत अपनी कैबिनेट से तीन लोगों को, तीन लोगों को भारत भेजा। कौन-कौन थे वो तीन लोग? सर स्टैफोर्ड क्रिप्स, नंबर दो लॉर्ड पेंथिक लॉरेंस, नंबर तीन ए बी अलेक्जेंडर। इन तीन लोगों को ब्रिटिश सरकार ने भारत भेजा भारतीय संविधान सभा का गठन करने के लिए। इन तीन लोगों के दल को, इन तीन लोगों के दल को भारतीय इतिहास में कैबिनेट मिशन का नाम दिया गया, कैबिनेट मिशन योजना या कैबिनेट मिशन का नाम दिया गया। इन लोगों की संस्तुति के आधार पर भारत में भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया। जब ब्रिटेन में नई सरकार बनी तो उसने भारत के लिए अपनी नई नीतियों की घोषणा की। उन नई नीतियों के तहत उसने अपनी कैबिनेट से तीन लोगों को भारत भेजा, Sir Stafford Cripps, Lord Pethick Lawrence और ए बी अलेक्जेंडर। इन तीन लोगों के दल को ही भारत के इतिहास में कैबिनेट मिशन के नाम से जाना जाता है। इन लोगों की संस्तुति के आधार पर भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया। भारतीय संविधान सभा का गठन जुलाई 1946 को किया गया था। भारतीय संविधान सभा का गठन जुलाई 1946 को किया गया था। जब इसका गठन किया गया था उस समय इसमें सदस्यों की जो संख्या थी, जो मेंबर्स की संख्या थी, वो थी 389। अब इस 389 में 290 जो थ्री थे वो ब्रिटिश प्रांतों से थे। जो बानवे मेंबर्स थे देसी रियासतों और रजवाड़ों से थे। इसके बाद चार मेंबर जो थे चीफ कमिश्नरी से थे। अब चार चीफ कमिश्नरी कौन-कौन सी थी? नंबर एक दिल्ली, नंबर दो अजमेर, नंबर तीन कुर्ग कर्नाटक, नंबर चार ब्रिटिश बलूचिस्तान जो कि अब पाक में है। इन चार कमिश्नरी से एक एक मेंबर भारतीय संविधान सभा में था। भारतीय संविधान सभा में व्यवस्था की गई थी दस लाख दस लाख पॉपुलेशन पर एक मेंबर की। यानी भारतीय संविधान सभा में ये निष्कर्ष था, ये तय था कि 10 लाख पॉपुलेशन पर एक मेंबर होगा। तो इस तरह भारतीय संविधान सभा का गठन हुआ। उसके बाद भारतीय संविधान सभा की जो पहली बैठक हुई, फर्स्ट बैठक, जो फर्स्ट बैठक हुई वो हुई थी 9 दिसंबर 1946 में। इस बैठक में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। लेकिन इसमें हुआ क्या था, मुस्लिम लीग ने इसका बहिष्कार किया था, बहिष्कार किया था और यहीं पर उन्होंने अलग देश संविधान की मांग की थी। संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को हुई थी, जिसमें डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। इसमें मुस्लिम लीग ने बहिष्कार किया था इस बैठक का। उन्होंने इसी दौरान अलग देश अलग संविधान की मांग की थी, इसलिए प्रथम बैठक को स्थगित कर दिया गया। इसके बाद सेकंड बैठक हुई 11 दिसंबर 1946 को। 11 दिसंबर 1946 को सेकंड बैठक हुई भारतीय संविधान सभा की, जिसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को सर्वसम्मति से अध्यक्ष चुना गया, स्थायी अध्यक्ष चुना गया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। इसके बाद थर्ड बैठक 13 दिसंबर 1946 को हुई। भारतीय संविधान सभा की जो तीसरी बैठक 13 दिसंबर 1946 को हुई। इसमें नेहरू जी ने एक उद्देश्य प्रस्ताव रखा। उद्देश्य प्रस्ताव में उन्होंने था कि हमारे देश का संविधान कैसा हो, कैसी व्यवस्था रहेगा उसका, उसके बारे में उन्होंने एक उद्देश्य प्रस्ताव दिया था। इसके अंदर इसके मेन पॉइंट थे अल्प वर्ग, पिछड़े वर्ग, जनजाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़े वर्ग के हितों की रक्षा होनी चाहिए, उन, उनकी रक्षा की समुचित व्यवस्था होनी चाहिए। तो ये उनके उद्देश्य में था ये प्रस्ताव। उसके बाद में सर्वसम्मति से 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, 22 जनवरी 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा की सर्वसम्मति से इस उद्देश्य प्रस्ताव को पास कर दिया गया। बाद में यही उद्देश्य प्रस्ताव भारतीय संविधान की प्रस्तावना बनी और भारतीय संविधान की प्रस्तावना को ही भारतीय संविधान की आत्मा भी कहा जाता है। इसके बाद अंतिम बैठक, अंतिम बैठक हुई भारतीय संविधान सभा की अंतिम बैठक 24 जनवरी 1950 को हुई। इसमें राष्ट्रगान जनगणमन, राष्ट्रगीत वंदे मातरम को अपनाया गया। को अपनाया गया और इसी अधिवेशन में, इसी बैठक में सर्वसम्मति से डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को राष्ट्रपति चुना गया। तो भारतीय संविधान सभा की अंतिम बैठक 24 जनवरी 1950 को हुई। इसमें राष्ट्रगान जनगणमन, राष्ट्रगीत वंदे मातरम और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को सर्वसम्मति से राष्ट्रपति घोषित किया गया। चलिए इसको साफ कर देते हैं।
डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को सर्वसम्मति से अंतिम बैठक 24 जनवरी उन्नीस सौ पचास में राष्ट्रपति चुन लिया गया। उसके बाद 24 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को तिरंगे झंडे को अपनाया गया। तिरंगे झंडे को अपनाया गया। संविधान सभा के बाद जब संविधान बनाना भी था तो संविधान बनाने के लिए टोटल तेईस समितियों का गठन किया गया। किसके लिए किया गया था ये? संविधान निर्माण के लिए। संविधान निर्माण के लिए तेईस समितियों का गठन किया गया था। इन तेईस समितियों में आठ समितियाँ बड़ी थी और पंद्रह छोटी थी। इन समितियों में सबसे प्रमुख समिति जो थी वो थी प्रारूप समिति। प्रारूप समिति का गठन उनतीस अगस्त उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया था प्रारूप समिति का गठन। इस समिति में सदस्यों की संख्या सात थी। इसके जो अध्यक्ष थे वो थे भीमराव भीमराव अंबेडकर। तो इन तेईस समितियों ने मिलकर के भारतीय संविधान की रचना की थी। भारतीय संविधान 19 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हुआ था। और ये तृतीय वाचन समय था भारतीय संविधान सभा का, उसमें उन्नीस नवंबर बनकर तैयार हुआ था और ये लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को। 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। लागू होने के साथ ही 15 अनुच्छेद भी उसी दिन से लागू हो गए थे। 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया, उसी दिन 15 अनुच्छेद भी लागू हो गए थे संविधान के। अब दूसरी चीज, इसको संविधान को, संविधान की पूरी रचना करने में 114 दिन बहस चली थी। 114 दिन की बहस के बाद भारतीय संविधान की रचना हुई थी। उसमें जो समय लगा था दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। हमारा जो संविधान है दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन में तैयार हुआ था। इसमें जो खर्चा आया था तिरसठ लाख छियानवे हजार सात सौ उनतीस रुपये था। सात सौ उनतीस रुपये था। अब एक चीज़ और, इसको साफ कर देते हैं। जब बंटवारा हुआ, बंटवारे से पहले जब संविधान सभा का निर्माण हुआ था तब उसमें तीन सौ नवासी मेंबर थे, लेकिन जब बंटवारा हुआ तो बंटवारे के बाद भारतीय संविधान सभा में मेंबर रह गए थे ओनली टू नाइन्टी नाइन। इन दो सौ निन्यानवे मेंबर्स में से दो सौ उनतीस मेंबर निर्वाचित थे, सत्तर मनोनीत किए गए थे। और ये कहाँ से मनोनीत किए गए थे? उनतीस रियासतों से। उनतीस रियासतों से ये सत्तर मनोनीत किए गए थे मेंबर्स। इन मेंबर्स में महिला सदस्य की संख्या पंद्रह थी। अनुसूचित जाति के छब्बीस थे। अनुसूचित जनजाति के सदस्यों की संख्या थर्टी थ्री थी। तो इस प्रकार भारतीय संविधान सभा की संरचना हुई थी। अगली वीडियो में हम भाग एक, उसके आर्टिकल बहुत ही आसान और सिंपल तरीके से शुरुआत करेंगे। तो वीडियो जितने लोगों के पास पहुँचे उसे शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।